गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम धर्म शिक्षा में पाठ तीन, आत्मबोध कविता और उसका भावार्थ करेंगे। ओम अनेक बार बोल, प्रेम के प्रयोगी, है यही अनादिनाद, निर्विकल्प, निर्विवाद, भूलते ना पूज्य पात, वीतराग योगी। वेद को प्रमाण मान, अर्थ योजना बखान, गा रहे गुनी सुजान, साधु स्वर्ग भोगी। ध्यान में धरे विरक्त भाव से भजे सुभक्त, त्याग ते अघी अशक्त पोच पाप रोगी। शंकरादि शंकरादि नित्य नाम जो जपे विसार काम, तो बने विवेक धाम, मुक्ति क्यों ना होगी। तो इस कविता का भावार्थ यह है कि अनादिनाथ ओम है, जिसके बारे में विवाद नहीं है। ओम के सार्थक जप व ध्यान से मनुष्य का सर्व कल्याण संभव है। ओम नाम का जप, ध्यान आदि साधु, संन्यासी, विरक्त, सुभक्त लोग प्रतिदिन करते हैं। वेद को प्रमाण मानने वाले ओम का गान करते हैं। वीतराग, योगी व पूजनीय लोग ओम नाम को कभी नहीं भूलते। और इस नाद का त्याग कौन त्यागते हैं? पापी, रोगी, कमजोर व्यक्ति एवं आलसी व्यक्ति इस नाद का त्याग करते हैं। मुक्ति पाने का साधन यहाँ ओम का नाम जाप करना ही बताया गया है। शंकर, शिव, ब्रह्मा व विष्णु सब उसी के नाम हैं। इसके जप से मनुष्य जो है वो विवेकशील बनता है। Thank you.